Hello friends, welcome back to my YouTube channel Yogita की cooking classes में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही अच्छी रेसिपी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए जानते हैं इसके बारे में।
दोस्तों देखिए, ये है साबूदाना। जो भी Vrat हैं हमारे भारत में, navratri शिवरात्रि आते हैं, उनमें हम साबूदाने के व्यंजन बनाते हैं, रेसिपीज़ खूब सारी बनाते हैं, स्नैक्स बनाते हैं, खीर बनाते हैं, मिठाइयाँ बनाते हैं और शाम को कोटू का आटा या फिर समा के चावल का भोजन बनाते हैं। तो यहाँ पर मैं बता रही हूँ कि बिना आलू को उबाले, बिना कोटू के आटे के, बिना समा के चावल के आप सिर्फ साबूदाने से कैसे स्वादिष्ट नाश्ता परांठे बना सकते हैं। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, हम लेंगे एक कप साबूदाना, या आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से ले सकते हैं। सिंपल साबूदाना लेके आपको इसको ग्राइंडर जार में अच्छे से फाइन पाउडर बना लेना है। हेल्थ के लिए मैं इसमें आलमंड्स मिला रही हूँ, प्रोटीन होता है, और कैल्शियम मिला रही हूँ, इसमें गुड फैट कैल्शियम वगैरह होता है। तो ये सब चीज़ें डालकर हमको इसको मिक्स फाइन पाउडर बना लेना है इस तरीके से। देखिए ये बिल्कुल फाइन हो गया। अगर थोड़ी बहुत गुठलियाँ हैं तो आप इसको दोबारा ग्राइंड कर लीजिएगा। उसको साइड में रख देते हैं। यहाँ एक कटोरा लेंगे और वो जो हमने फाइन पाउडर बनाया अब उसको इसमें डालेंगे। साथ में हम उतना ही दही डाल रहे हैं फ्रेंड्स, देखिए, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। जैसे एक कप साबूदाना लिया था तो हमें ऑलमोस्ट एक कप से लेके डेढ़ कप दही की ज़रूरत पड़ सकती है, या फिर आप थोड़ा सा दही और थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं। इस तरह आपको बहुत पतला नहीं करना, नॉर्मल सा पेस्ट बना के साइड में रख लेना है। तब तक देखिए मसाला बनाते हैं। काली मिर्च को कूट कर मैंने साइड में रख लिया है। और यहाँ पर कुछ फ्रेंड्स वेजीज मैंने जो काट लिए, छोटा बड़ा साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग काट सकते हैं। अब देखिए हमारा ये जो फाइन पाउडर का हमने साबूदाना का बनाया था पेस्ट, इसमें जीरा मिलाएंगे, सेंधा नमक मिलाएंगे, काली मिर्च पाउडर मिलाएंगे। यहाँ पर आप जो है ग्रीन चिली मिला सकते हैं, हरा धनिया मिला सकते हैं। ये सब चीज़ें ऑप्शनल है। अब हम इसको मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स पहले स्पून से मैंने हल्का सा मिक्स किया और यहाँ आप देखेंगे तो ये हमें डो की तरह बनाना है। अब मैं यहाँ पे इसको हाथों से मैश करूँगी और ये थोड़ी ही देर में देखना बहुत अच्छे से बाइंडेबल हो जाएगा। बाइंडेबल मीन्स हम इसको जो है ऐसे बांध सकते हैं, जैसे लड्डू होता है या फिर आटा होता है उसका डो बनाते हैं ना, उस तरीके से। देखिए इस तरीके से बहुत आसानी से ये हो रहा है। तो मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया है। थोड़ी क्वांटिटी आपको थिक रखनी है, बिल्कुल पतला नहीं करना है इसको। तो ऐसे दो पार्ट में डिवाइड करके मैंने इसको रख लिया है एक प्लेट में। यहाँ पर देखिए ऐसे आप गीले कपड़े से इनको ढक दीजिए ताकि ये सूखे ना, ऊपर से पपड़ी ना जमे इसमें। अब आप एक कोई भी तवा ले लीजिए या फिर कोई पैन ले लीजिए, उसके अंदर हल्का सा ऑयल घी लगा देना है, देसी घी, और इसमें से एक लोई उठानी है और दूसरी लोई को आप ढककर साइड में रख देंगे।
इस तरीके से देखिए अब ये जो लोई है इस पर हल्का सा घी लगा के आप इसको धीरे धीरे बढ़ाना है हाथों की हेल्प से। यहाँ पे किसी बेलन वगैरह की ज़रूरत नहीं है। ऐसे आप इसको धीरे धीरे बढ़ाएंगे ना, साइड से कॉर्नर थोड़े से थिक रखना, और ये बहुत आसानी से एकदम बिल जाएगा। जैसे हमारा पिज़्ज़ा होता है या फिर जैसे हम उपमा वगैरह बनाते हैं उस टाइप से आप इसको पराठा जैसा बना लेना है। बस हमें ये थोड़ा थिक रखना है क्योंकि हम इसको बीच में से पार्ट में डिवाइड करेंगे। अगर आपको डिवाइड नहीं करना तो ऐसे सिंपल पतले पतले बनाकर भी आप इसको खा सकते हैं, बहुत क्रिस्पी टेस्टी लगते हैं ये। अब यहाँ पर थोड़ा सा घी लगा लीजिए फ्रेंड्स, देसी घी, और इसको हल्का सा सिकने दीजिए। कवर कर दीजिए एक से दो मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम पे। हाई फ्लेम नहीं करना वरना ये जल सकते हैं फ्रेंड्स। अब मैं कवर लीड से उठाकर दिखाती हूँ और इसको आप टर्न कीजिए। देखिए कितना गोल्डन ब्राउन और टेस्टी जो है ये हमारा पराठा भी बोल सकते हैं आप, इसको पिज़्ज़ा भी बोल सकते हैं। अगर इस पर वेजेस लगा दें तो इस तरीके से ये तैयार कर लेना और इसको फिर से पलट देना है। ऐसे आप एक दो बार पलटेंगे तो ये एकदम अच्छे से सिक जाएगा। एक प्लेट में निकाल कर आपको इसको रख लेना है और जब थोड़ा ठंडा हो जाए तो ऐसे बीच में से देखिए इसके कॉर्नर काफ़ी थिक रखे थे तो ऐसे आप कटिंग कर सकते हैं बीच में से फ्रेंड्स। इसकी केक करते हैं, ब्रेड की कटिंग करते हैं, सिर्फ उसी तरीके से बहुत आसानी से ये जो है क्रिस्पी हो गया है तो इसकी परत ऊपर वाली आ जाती है। ज़्यादा इसमें हार्ड मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। और इस तरीके से देखिए आप इसकी परत जो है, पराठे होते हैं ना कई बार तिकोने से बड़ा मज़ा आता है उन्हें खाने में, इस तरह आप नाइफ़ से उसकी कटिंग कर सकते हैं। देखिए बहुत आसानी से ये हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए चाहे तो आप इसको ऐसे भी दही के साथ में एंजॉय कर सकते हैं, कुरकुरे पराठे जैसे हम खाते हैं तिकोने उस टाइप से, या फिर यहाँ पर आप देखिए बीच में वेजीज वगैरह जो हमने काट के रखी है ना, थोड़ा हेल्दी भी हो जाएगा, चटपटा भी हो जाएगा, और थोड़े पनीर के पीसेस डाल दिए जिससे प्रोटीन वगैरह भी मिलेगा। Vrat में हेल्दी खाना खाना चाहिए। अब आप यहाँ पर चाहें फ्रेंड्स तो थोड़ा सा सॉल्ट, नमक वगैरह डाल सकते हैं, या फिर काली मिर्च जो है वो भी डाल सकते हैं। इस तरीके से आप इसको बनाएंगे ना बहुत स्वादिष्ट लगेगा। और देखिए ना हमने यहाँ किसी आटे का यूज़ किया, ना चावल का यूज़ किया, ना आलू का यूज़ किया, फिर भी सुपर टेस्टी और प्रोटीन से भरपूर भी है। साथ में फ्रेंड्स आप इसे चाय कॉफ़ी किसी दही के साथ खा सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। ऐसी प्यारी प्यारी रेसिपी मैं शेयर करती हूँ तो मुझे अपना सपोर्ट कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।